नमस्कार, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। आज मैं आपके सामने बड़ा ही प्यारा एक बॉर्डर का डिज़ाइन लेकर आई हूँ, जिसे आप अपने किसी भी प्रोजेक्ट में इस्तेमाल कर सकते हैं। तो बॉर्डर के लिए यहाँ पे हमें मल्टीपल ऑफ फोर के हिसाब से फंदे चाहिए, यानी कि चार के मल्टीपल में, चार के गुना में हमें फंदे चाहिए और हमारा ये डिज़ाइन उससे कंप्लीट हो जाएगा। तो यहाँ पे मैंने बॉर्डर छोटा सा बना रही हूँ आपको दिखाने के लिए। तो डिमॉन्स्ट्रेशन के लिए यहाँ पे मैंने सोलह स्टिचेस लिए हैं, सोलह फंदे लिए हैं जो कि चार के मल्टीपल के हिसाब से हैं। तो ये यहाँ पे बड़ी ही आसानी से ये बॉर्डर बन जाता है। ये जो हमारा बॉर्डर है ये हमने Right Side से इसको स्टार्ट करना है। तो अगर आपके फंदे डालने के बाद उल्टी साइड पहले आ रही है तो आप उसको उल्टा उल्टा फंदे बुनते हुए कंप्लीट कर लें और सीधी तरफ अपने फंदों को ले आएंगे। तो मैंने भी यहाँ पे एक सिलाई उल्टे फंदों से बनाई है, उसके बाद हम ये सीधी तरफ आ गए हैं। तो फंदे हमने सीधे कर लिए हैं। तो उसके बाद चलिए अब इसको हम स्टार्ट करते हैं। दो ही रो में रिपीट होएगा हमारा ये पैटर्न और दो सिलाइयों में हमने ये बड़ा ही आसान बॉर्डर बना लेना है। तो देखिए रो वन है हमारे बॉर्डर की। एक फंदा हमने एजिंग का स्लिप किया, धागे को अपनी तरफ करेंगे। अब जो चार के मल्टीपल के हिसाब से डिज़ाइन है तो ये चार चार पे रिपीट होता जाएगा। देखिए चार में से पहले दो फंदे जो हैं हमने उनको उल्टा बुनना है। दो फंदे हमने उल्टे बुने, धागे को पीछे वाली तरफ कर देंगे। चार में से दो फंदे हमने उल्टे बना लिए। अब देखें ये दो फंदे जो हैं इनके दोनों फंदों के बीच में से देखें इस तरह से दो फंदों के बीच में से हमने इस तरह से सिलाई डालनी है, यूं करके ऐसे, और यहाँ से हमने एक लूप खींचनी है और इस लूप को हमने लूज़ रखना है, ढीले हाथ का रखेंगे इसको। अब हम इन दोनों फंदों को देखें इस तरह से इकट्ठा लेंगे, एक सिलाई पे दोनों को इकट्ठा लेंगे और इन दोनों को इकट्ठा सीधा बनाएंगे, पर पिछली तरफ से बनाएंगे। देखिए अगर आप धागा इस तरह से लेंगे तो आपका ये इकट्ठा फंदा बुनने में थोड़ी परेशानी होती है, तो यूं करके लपेट के हमने दो का एक फंदा बना लेना है। तो ये यहाँ पे हमारा चार फंदों का जो डिज़ाइन रिपीट होगा, पैटर्न इस तरह से होगा। दो फंदे उल्टे बनाएंगे और दो का हमने एक करना है, पहले लूप निकाल लेनी है। चलिए अगले चार फंदों पे फिर से बताते हैं। दो फंदे हमने उल्टे बनाए, धागे को पीछे किया, अगले दो फंदों को हमने सेंटर में से एक लूप खींचनी है यूँ करके, जो कि बाद में हमारा फंदे का ही काम करेगा। तो ये लूप हमने थोड़ी ढीले हाथ की रखनी है। फिर उन्हीं दो फंदों को हमने यूँ करके धागा लपेट के दो का एक सीधा बुनते हुए बना लेना है और उन दोनों फंदों को नीचे ड्रॉप कर देना है। तो ये चार फंदे फिर से बन गए। इन्हीं चार फंदों को हमने रिपीट करते हुए रो वन में अपनी पूरी सिलाई को कंप्लीट करना है। तो रो वन हमारी Right Side है, purl two, yarn in back, loop one between two stitches, knit two together. यूँ करके इन्हीं दो फंदों को हमने इकट्ठा बुनना है बैक साइड से यूँ करके। तो ये रो वन हमारी बॉर्डर की इस तरह से कंप्लीट होगी। ये बड़ा ही आसान बॉर्डर है और लुक वाइज आप देखिएगा, आप इसको बना के देखिएगा, बड़ा ही प्यारा इसका जो ग्रेस है इसकी बॉर्डर की आती है, बड़ी ही प्यारी लुक आती है। एजिंग का फंदा है तो हम एज it is उसको सीधा ही बुन लेंगे। अब देखिए हम उल्टी तरफ आ गए हैं, Wrong Side. Wrong Side पहला फंदा हमने स्लिप करा, धागे को पीछे करेंगे। अब दो फंदे हमने सीधे बनाने हैं। अब चार फंदों में से दो फंदे हमने सीधे बना लिए। अब आगे के दो फंदे देखिए, इनको वैसे ही दो फंदों को बनाना है जैसे रो वन में बनाया था। एक लूप निकालेंगे बिटवीन टू स्टिचेस से और दोनों को उन्हीं दो फंदों को सीधा हमने दो का एक कर लेना है। इन्हीं चार चार फंदों पे ये रिपीट होता जाएगा पैटर्न। दो सीधे बुनेंगे, दो फंदों में से सेंटर से पहले लूप निकालेंगे और फिर उन्हीं दो फंदों को इकट्ठा हमने एक बुन लेना है बैक साइड से यूं करके सीधा। तो यही चार फंदे रिपीट करते जाएंगे। रो टू Wrong Side है हमारी, knit two loop one between two stitches and knit two together. तो यही चार फंदे आपके जितने भी सिलाई पे फंदे हैं तो उनको यूं करके हमने चार चार को बनाते जाना है और रो टू हमारी Wrong Side से कंप्लीट हो जाएगी। लास्ट का एजिंग का फंदा है तो उसको हमने उल्टा बुन लेना है। तो यही दो सिलाइयों में हमारा ये बॉर्डर देखिए इस तरह से आया। देखिए अब हम सीधी तरफ आ गए हैं Right Side. तो ये देखिए यही दो सिलाइयाँ अब हमने रिपीट करती जानी है, रो वन और रो टू। तो हमारी ये जितनी भी हमें बॉर्डर की लेंथ चाहिए, जितना चौड़ा हमें चौड़ाई में बॉर्डर चाहिए उतना हमने इसको बना लेना है। तो ये मैंने डबल वूल से बनाया है और फोर प्लाई वूल हमारी डबल बनी है तो उससे अच्छी लुक आई है इसकी। और ये देखें ये मैंने थ्री प्लाई वूल से बनाया है तो इस तरह से सीधी सीधी फलियों जैसा डिज़ाइन ऊपर तक बॉर्डर का चढ़ जाता है। बैक साइड से भी देखिए बड़ी ही प्यारी लुक है बैक साइड से भी। आप इसको अपने किसी भी प्रोजेक्ट में इस्तेमाल कर सकते हैं। इसे आप कार्डिगन में बनाइए, स्वेटर्स में डालिए इस बॉर्डर को, चाहे आप अपने Koti में बनाइए, किसी भी प्रोजेक्ट में आप इसको बनाइए, बड़ा ही प्यारा ये बॉर्डर बनकर आता है। सीधी सीधी फलियों जैसा डिज़ाइन है और बड़ा ही उभरा हुआ आता है। थ्री प्लाई बूल में इस तरह से बना है और जो मैंने दूसरे रंग में आपको बताया है ये मैंने फोर प्लाई बूल में बनाया है। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो मेरी वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा। मोटी ऊन में अच्छा उभर के आता है और थ्री प्लाई बूल में भी ये डिज़ाइन बहुत ही अच्छा आता है, ऐसी कोई बात नहीं है। तो आप इसको पहले बॉर्डर को किसी भी प्रोजेक्ट में इस्तेमाल कर सकते हैं और लुक वाइज ये बहुत ही अच्छा लगता है। है भी बड़ा ही आसान, सिर्फ चार चार फंदों में हमने डिज़ाइन बनाते जाना है और दो सिलाइयों में बस ये कंप्लीट हो जाता है। तो वही दो रोज़ हमने रिपीट करते हुए जाना है, ना हम इसमें डिज़ाइन को शिफ्ट करेंगे ना कोई, सिर्फ यही दो सिलाइयों को रिपीट करते हुए जाएंगे और हमारा ये प्रोजेक्ट में डिज़ाइन जो है बड़ी जल्दी बन जाता है। तो इस तरह के बॉर्डर को आप इस्तेमाल करिए अपने, आप चाहें तो इसका ओवरऑल प्रोजेक्ट भी बना सकते हैं। तो इसको ज़रूर ट्राई करिए, फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, धन्यवाद।